गुड मॉर्निंग बच्चों, ट्वेल्थ क्लास की electrochemistry यूनिट चल रही है। टॉपिक है मरकरी सेल। देखिए मरकरी सेल किसका एग्जाम्पल है? जो आपने पढ़ा कि जो सेल हैं, फ्यूल सेल, जो सेल हैं वो तीन प्रकार के थे, प्राइमरी, सेकेंडरी और फ्यूल सेल। तो प्राइमरी का एग्जाम्पल ड्राई सेल और मरकरी सेल। तो ड्राई सेल हम पढ़ चुके हैं। मरकरी सेल के बारे में देखिए कि क्या क्या लेना है। वैसे कि वर्किंग सेम है लगभग, ठीक है। कंस्ट्रक्शन भी देखो, आपने क्या लेना है, take a zinc container, take a zinc cylindrical zinc container, zinc का सिलेंडर की फॉर्म में बना हुआ एक सिलेंडर लिया, ठीक है। इसके अंदर क्या किया कि एक कार्बन की रोड, कार्बन की रोड, कार्बन रोड ली, ग्रेफाइट रोड कैस कहाँ, ठीक है। ये तो किसका है, जिंक का सिलेंड्रिकल कंटेनर है, ये किसका है, ग्रेफाइट का, ठीक है, किसका है, ग्रेफाइट का। तो अब देखो ग्रेफाइट रोड है, उसके साथ साथ अब इसके अंदर क्या फिल करना है, यानी कि जिंक तो मोर रिएक्टिव, तो ये तो क्या है एनोड, ठीक है। ग्रेफाइट रोड लेस रिएक्टिव, तो ये क्या है कैथोड, ठीक है। और क्या है कि इन दोनों के बीच में किससे भरा गया है जो ये मिक्सर है, तो याद रखना ये मिक्सर क्या होता है, moist mercury oxide, moist mercury oxide and potassium hydroxide का मिश्रण है। और कहते हैं कि इसके साथ साथ एक क्या है, कार्बन लाइनिंग लगाई गई है, पोर्स कार्बन लाइनिंग बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, पोर्स पेपर है, ठीक है, कार्बन लाइनिंग बोलते हैं, पोर्स पेपर, ठीक है, पोर्स पेपर। तो पोर्स पेपर क्या काम करता है, ताकि एनोड और कैथोड को सेपरेट किया जा सके, ठीक है। तो अब देखो याद रखना है आपने, take a cylindrical zinc container, take a cylindrical zinc container and a graphite rod, graphite rod, these rod कहते हैं are, these rod are separated by a carbon lining porous paper, ठीक है। इन this field क्या भरना है, moist mercury oxide and a potassium hydroxide. तो zinc rod act as anode and graphite rod act as cathode, ठीक है। तो ये बात आपने याद करनी है। और क्या है इसके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट है वो moist mercury oxide and potassium hydroxide. देखो अब वर्किंग देखिए, वर्किंग कैसे है, वैसे वर्किंग उसकी और इसकी लगभग सेम थी, ठीक है। देखो अब आपने पढ़ा कि सबसे पहले क्या है, एनोड के ऊपर ही होता है जो होता है। तो एनोड पर क्या होगा, जिंक हमेशा क्या काम करता है, लॉस the Electron, lose the electron, ठीक है, क्या है, लॉस द इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को लॉस कर दे तो कहते पॉजिटिव आयन। और कैथोड के ऊपर क्या होता है, देखो अब आपको पता होना चाहिए। देखिए दो चीज़ें हैं आपके पास कैथोड के ऊपर, तो एक तो क्या है मरकरी ऑक्साइड, क्या लिया है मरकरी, मॉइस्ट है तो इसका मतलब एच टू ओ प्लस में इलेक्ट्रॉन लॉस किए गए हैं तो इनको गेन करेगा, ठीक है, तो गेन करेगा तो क्या बन जाएगा मरकरी, क्या बन जाएगा मरकरी प्लस में हाइड्रोक्साइड आयन, क्या बन जाएगा hydroxide ion. These hydroxide ion किसमें ट्रांसफर हो जाएँगे, एनोड के ऊपर, किस पर ट्रांसफर हो जाएँगे, एनोड के ऊपर, ठीक है, क्योंकि जो हाइड्रोक्साइड आयन हुए हैं वो पोर्स पेपर में से पास होकर के किस पे चले गए, एनोड के ऊपर, और क्या बना देगा आपको पता चल गया जिंक ऑक्साइड प्लस क्या बना देगा एच टू, ठीक है, और इसको बैलेंस करने के लिए क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन लॉस करवा देते हैं, ठीक है। तो बात सीधी सी है, यूज़ करते रहें, ठीक है नहीं। तो zinc oxide plus H two plus में इलेक्ट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन किस पर चलते रहेंगे, कैथोड पर, ठीक है। तो टोटली ओवरऑल रिएक्शन जब पढ़ेंगे तो ओवरऑल रिएक्शन इनको जब जोड़ेंगे तो अब आपको पता चल जाएगा कि क्या बन जाएगा, यानी कि एक जगह जिंक है, एक जगह क्या लिया है मरकरी ऑक्साइड, और क्या बन जाएगा जिंक ऑक्साइड प्लस क्या है मरकरी सेपरेट हो जाएगी, ठीक है। दूसरी बात आपने याद रखनी है, what is the voltage of the mercury cell, mercury cell की वोल्टेज क्या है, ठीक है, मरकरी सेल, तो वर मरकरी सेल की वोल्टेज 1.35 वोल्ट होती है भाई, 1.35 वोल्ट, ठीक है। जैसे ड्राई सेल में आपने पढ़ा था, ड्राई सेल की कितनी बताई थी, 1.25 से लेकर के 1.5 वोल्ट। उसके बाद अगला टॉपिक चल पड़ा सेकेंडरी सेल भाई, क्या है सेकेंडरी सेल। सेकेंडरी सेल क्या होता है अब आपको पता चल गया प्राइमरी सेल के अकॉर्डिंग। तो प्राइमरी सेल में तो दो सेल विच आर कहते हैं कि यूज्ड वंस टाइम, सिर्फ एक ही बार यूज़ किया गया, यानी डू नॉट रिचार्ज अगेन, तो दोबारा रिचार्ज नहीं किया जा सकता, उसको प्राइमरी सेल बोलते थे। सेकेंडरी सेल क्या है, कहता है कि दो cell which are used again and again, यानी कि जो बार बार यूज किया गया, यूज्ड अगेन एंड अगेन, ठीक है, तो अगेन एंड अगेन, अगेन तो बार बार यूज किया जाए तो उसको क्या कहते हैं, या फिर बार बार रिचार्ज किया जाए तो उसको क्या कहते हैं, सेकेंडरी सेल। क्या कहते हैं, सेकेंडरी सेल। अब सेकेंडरी सेल के एग्जाम्पल भी याद करने हैं आपने। प्राइमरी सेल के ड्राई सेल और क्या था आपका मरकरी सेल। इसमें क्या है, लेड स्टोरेज सेल, क्या है, लेड स्टोरेज सेल, ठीक है, लेड स्टोरेज सेल। और दूसरा है cad nickel cadmium, nickel cadmium storage cell, ठीक है, निकल कैडमियम स्टोरेज सेल। तो अब आपको पता चल गया कि दोनों के दो दो एग्जाम्पल हैं। तो अब टॉपिक चल पड़ा है, क्या है आपका लेड स्टोरेज सेल है क्या? तो लेड स्टोरेज सेल है क्या, तो उसके बारे में स्टडी करते हैं। लेड स्टोरेज सेल क्या है, तो देखो भाई, आपने क्या करना है, कोई भी एक कंटेनर लिया, देखो कोई भी कंटेनर लिया, इस कंटेनर के अंदर आपने सिक्स ग्रिड डालने हैं, ठीक है। एक कंटेनर ले लिया, इस कंटेनर के अंदर कितने ग्रिड हैं, सिक्स ग्रिड हैं, ठीक है। तो याद रखिए इसको, ये ग्रिड हैं छः। देखिए ये आपका तैयार हो गया। तो देखिए तीन सेल की अरेंजमेंट अलग से, ठीक है। तो तो इसका मतलब क्या आ गया, तीन सेल एक साइड में। तो देखिए क्या कहते हैं वो याद करना है आपने। तो इनमें से एक तो क्या होगा, एनोड होगा, और एक क्या होगा, कैथोड होगा। और आपको पता चल गया सेल है तो एनोड पर नेगेटिव, कैथोड पर क्या आ गया, पॉजिटिव। तो इनको क्या बोलते हैं, याद रखना, ग्रिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ग्रिड बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, ग्रिड। किसके हैं, लेड के बने हुए हैं भाई, किसके हैं, लेड ग्रिड बोलते हैं, ठीक है। तो जो तीन ग्रिड हैं वो किसके द्वारा, तो कहते हैं ईच सेल, प्रत्येक cell, each cell consist of grid of lead filled with, किसके साथ फिल्ड किया गया है, स्पंगी लेड। किसके साथ है, स्पंगी लेड। क्या है, स्पंगी लेड। स्पंजी केस कहाँ, स्पंजी लेड, ठीक है, स्पंगी लेड। तो जो एनोड है वो तो क्या है, स्पंजी लेड। किसके साथ है, स्पंजी लेड। याद रखोगे। And a grid filled with किसके साथ है, ये जो तीन बच गए ये किसके साथ है, लेड ऑक्साइड के साथ। किसके साथ फील्ड किए गए हैं, लेड ऑक्साइड के साथ, ठीक है, लेड ऑक्साइड के साथ। तो अब आपको पता चल गया ये तो किसके साथ हैं, लेड ऑक्साइड के साथ फील्ड किए गए हैं, जबकि वो किसके साथ किए गए हैं, स्पंजी लेड। किसके साथ है भाई, स्पंजी लेड, ठीक है, स्पंजी लेड। तो याद रखोगे। उसके बाद इसके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट है, इस पूरे के अंदर इलेक्ट्रोलाइट फील्ड किया गया है। इलेक्ट्रोलाइट क्या आ जाएगा, एच टू एस ओ फोर, और वो भी क्या है, डाइल्यूट है। क्या है, डाइल्यूट, ठीक है। तो dilute H two S O four use करना है, ठीक है नहीं। तो देखिए देखिए क्या लिखा गया है कि each cell consist of a, देखिए each cell consist of a grid of lead filled with, किसके साथ फिल्ड किया गया, with spongy lead act as anode and grid of, जो ग्रिड है थ्री ग्रिड हैं आर फिल्ड विद क्या है lead oxide act as cathode in this cell, dilute H two S O four act as a electrolyte. This cell is use to produce, produce करने के लिए क्या two volt each from six cell, छः सेल हो गया आपके पास, तो एक सेल से दो वोल्ट इलेक्ट्रिक करंट ऑब्टेन कर सकते हैं, ठीक है। इस सेल का ऑटोमोबाइल में यूज़ किया जा सकता है। तो देखिए ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग, अब बात चल पड़ी कि वर्किंग कैसे करता है कि डिस्चार्जिंग के दौरान, तो अब आपको पता चल गया डिस्चार्ज का मतलब समझते हो, ठीक है। देखो क्या आ गया कि लेड जो है, क्योंकि एनोड के ऊपर रिएक्शन होती है हमेशा लेड, देखो लेड हमेशा क्या काम करता है, लॉस द इलेक्ट्रॉन, क्या करता है, लॉस द इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो जो एच टू एस ओ फोर है, एच टू एस ओ फोर वो टूट जाएगा तो सल्फेट आयन और हाइड्रोजन आयन, तो लेड के साथ क्या, जो लेड आयन है वो किसके साथ क्रिया करेगा, सल्फेट आयन के साथ, किसके साथ, sulphate ion, P B S O four. तो इसकी ओवरऑल रिएक्शन चाहें तो आप क्या लिखोगे, देखो पी बी प्लस में क्या आ गया, S O four minus two यानी सल्फेट, लेड सल्फेट प्लस में क्या आ गया, टू इलेक्ट्रॉन। तो ये एनोड के ऊपर होने वाली रिएक्शन है। उसके बाद क्या आ जाएगा, कैथोड। कैथोड पर क्या रिएक्शन होगी, अब वो याद रखना है आपने, क्योंकि कैथोड पर क्या है, स्पंगी लेड यानी कि सॉरी लेड ऑक्साइड होता है, तो लेड ऑक्साइड किसके साथ, एच टू एस ओ फोर, लेकिन इसमें हाइड्रोजन आयन प्रोड्यूस हुए थे तो वो भी आ जाएंगे, और जो सल्फेट आयन है कुछ इसके भी यूज़ करेगा, और जो लॉस किए गए इलेक्ट्रॉन है वो भी गेन करेगा। तो इसका मतलब क्या बन जाएगा, लेड सल्फेट, क्या बन जाएगा, लेड सल्फेट। साथ ही साथ क्या बच जाएगा, एच टू या एच टू ओ, ठीक है। तो वो बैलेंस करके पता करेंगे तो एच टू ओ, ठीक है। तो ओवरऑल जब रिएक्शन पढ़ेंगे दोनों की, दोनों की ओवरऑल रिएक्शन पढ़ते हैं इसकी और इसकी, तो क्या मिलेगा आपको, लेड प्लस में क्या आ जाएगा, टू सल्फेट आयन, ठीक है, प्लस में क्या आ गया, लेड ऑक्साइड, प्लस में क्या आ गया, हाइड्रोजन आयन, क्योंकि सारे जोड़ दिए टोटली, तो आपको क्या मिल जाएगा, लेड सल्फेट प्लस में क्या है, क्या हाइड्रोजन, ठीक है। During discharging the density of H two S O four falls, क्योंकि एच टू एस ओ तो क्या हो जाएगा, डिक्रीज होती चली जाएगी, व्हेन द कहते हैं कि डेंसिटी फॉल्स बिलो वन पॉइंट, जब डेंसिटी, डेंसिटी जो है वो डेंसिटी जो है वो one point two zero gram पर क्यूबिक सेंटीमीटर से, पर क्यूबिक सेंटीमीटर से कम हो जाए ना, बिलो हो जाए, तो बैटरी क्या आ जाएगा, रिचार्ज करनी पड़ेगी। Battery needs to recharge. तो रिचार्ज में ड्यूरिंग कहते हैं कि ड्यूरिंग क्या जे रिचार्जिंग, तो रिचार्जिंग में हमेशा ही याद रखना इसकी सारी की सारी रिएक्शन उल्टी हो जाएगी भाई, ठीक है। कैसे देखो, आपने इसकी रिएक्शन पढ़ी थी एनोड पर तो वापस उल्टी हो जाएगी। प्रोडक्ट वाले तो सारे रिएक्टेंट में लिख दो और क्या है कि रिएक्टेंट वाले प्रोडक्ट में लिख दिए, ठीक है। इसी प्रकार क्या है कैथोड वाले भाई, कैथोड वाले भी अपोजिट लिखे जाएँगे, यानी कि लेड सल्फेट पहले लिखा गया, लेड सल्फेट प्लस क्या आ जाएगा एस टू, हर किस में कन्वर्ट हो जाएँगे वो, फिर आप रिएक्टेंट लिखोगे lead oxide plus S O four, ठीक है, प्लस में हाइड्रोजन आयन प्लस में क्या आ जाएगा इलेक्ट्रॉन, तो वापस हो जाएँगे क्योंकि रिवर्स हो जाता है, ठीक है। तो याद रखोगे। Thank you.